जर्मन से आई विदेशी गोरी के साथ देशी छोरे ने की जब छट पूजा तो देखिए फिर क्या बोले लो देशी अंदाज में जब विदेशी दुलहन छट गाट पर पहुँची तो हर किसी की निगाहे वस उसे ही निहार रही थी खूपसूर्ती की मिसाल और आस्था के प्रती समर पर देख लोगों ने की दिल खोल कर तारीफ हिंदुत को लेकर जर्मन से आई हिंदुस्तान की बहुँ ने जो कहा उसने हर किसी का दिल जीत लिया और लोगों ने कह दी बड़ी बाद ये जर्मन की रहने वाली विक्टोरिया हैं जिन्हें हिंदुस्तान इतना पसंद आया कि शादी भी हिंदुस्तानी से कर ली और अब तीज त्योहार पर हिंदुस्तान की विदेशी बहु जब सज धज के निकलती है तो खूपसूर्ती के सब कायल हो जाते हैं विक्टोरिया के दिल में हिंदुस्तानी सब्विता का ये असर है कि जब छट गाट पर वो पती के साथ पहुँची तो कोई तो उनकी सुन्दर्ता को नियार रहा था तो कोई उनके समर्पन की तारीफ कर रहा था गोरखपुर के शुभम अगरवाल की दुलहन विक्टोरिया ने पूरे विधी विधान से छट की पूजा की विक्टोरिया की शादी गोरखपुर के शुभम अगरवाल से हुई है विक्टोरिया और शुबम ने हिंदू और जर्मन रीत रिवाज से शादी की है छट पर्व के दिन दोनों ने गोरखपुर के सूरिकुंड धाम में पूरे वीधी विधान से छट ब्रत्या और पूजा अर्चना की पूजा करने के लिए विक्टोरिया ने एक काले रंका सलवार सूट पहना था जिसे उन्होंने चमकीले गुलावी दुपट्टे और बिंदी के साथ जोड़ा था इस सुमोके पर विक्टोरिया के पति शुबम ने कहा कि हम यहां आकर बहुत खोश हैं क्योंकि हम विदेश में रहते हैं मैं पिछले 12 सालों से दूर रह रहा हूँ मैं चट जैसे त्योहार को देख कर बड़ा हुआ हूँ उन्होंने कहा कि यह मेरे बच्चों और मेरी पतनी का पहला चट है इसलिए हम बहुत खोश हैं मुझे लगता है कि यह त्योहार नकेवल मानवता को बलकी सभी को एक साथ लाता है भारत में चट मनाने के अपने अनुभव के बारे में बोलते हुए विक्टोरिया ने कहा कि मैं वास्तम में इसका आनंद ले रही हूँ और मैं बहुत खुश हूँ कि मैं इस त्योहार को अपने पती के साथ यहां भारत में मना रही हूँ सोमवार को प्राते सूर को अर्ग अर्पित करने के साथ छट व्रत की पूरा हूती हो गई सूर के उदय होते ही शद्ध्वालूं में खुशी की लहर दोड़ पड़ी व्रतियों ने अर्ग अर्पित कर मंगल कामना की जैखोश गूँज रहा था माहौल भक्ती से उत्प्रोथ था और इस माहौल के बीच हर कोई विक्टोरिया की तारीफ कर रहा था कि विदेशी होने के बाद भी भारतिये परंपराओं को निवाने का जुनून है वो काबले तारीफ है विक्टोरिया की माने तो उसने शोभम से शादी ही इसलिए की ताकि वो भारत को करीब से जाने और भारतिये सब्विता का हिस्सा बज़ सके जेरो रिपोर्ट मीडिया हल चल झाल